नमस्कार, मैं Aakash Jadhav. अपडेट मुझे आरबीआई असिस्टेंट के बारे में आपको देना था। आरबीआई असिस्टेंट का ये अपडेट हमेशा की तरह एक्सपेक्टेड है, बट जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको पास ऑन कर देना चाहता हूँ इस वीडियो के थ्रू। वीडियो में मैं आरबीआई असिस्टेंट के बारे में बात करूंगा और उससे रिलेटेड आसपास के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सभी क्वेश्चंस शॉर्ट वीडियो थ्रू आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले आरबीआई या बाकी ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंस ऐसा है कि यहाँ पे पॉलिसीज और बाकी सब चीज़ें, एचआर का जो फंक्शनिंग है वो अदर बैंक से थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट है, तो इस वजह से डेट्स में जो चेंजेस होते हैं वो मेरे साइड से नहीं, वो आरबीआई के साइड से होते हैं। So but information pass on करना मेरा काम है, सो that आप आपकी जो स्टडी प्लान और बाकी सब चीज़ें तो उस ढंग से आप प्लान कर सको, वही उसके पीछे का रीज़न है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आरबीआई असिस्टेंट के अपडेट के बारे में। आरबीआई असिस्टेंट का इस बार का जो नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन लगभग दो महीने पहले आएगा, तो आप आ, मान के चलिए कि अगस्त एंड तक आपको नोटिफिकेशन मिलने को देख सकता है। Then pre examination sixteen and seventeen October को एक्सपेक्टेड है। उसके तुरंत दो तीन दिन बाद आपको एसबीआई क्लरिकल की एग्जामिनेशन देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ मेंस एग्जामिनेशन एक्सपेक्टेड नाइनटीन ऑफ नवंबर 2023 को। ये आरबीआई असिस्टेंट की प्री और mains, this are all expected date, this might change in near future. इसके साथ कुछ अलग अलग पॉइंट्स है जो मुझे डिस्कस करने थे। सबसे पहले सर, मेरा सिलेक्शन क्लरिकल में, पीओ में या fci के असिस्टेंट में, यहाँ पे यहाँ पे मेरा सिलेक्शन हुआ है, क्या इस डेट के मद्देनजर मैं मेरा आ, मैं मेरा जो ज्वाइनिंग है उसमें कुछ पोस्टपोन के बारे में सोच सकता हूँ सो that मुझे पढ़ाई के लिए टाइम मिले। This is completely your decision. अगर आप चाहे, आपकी पढ़ाई आपको ऐसा लगता है कि आरबीआई असिस्टेंट के लेवल की नहीं हुई है या सिलेक्शन होने के बाद में मैंने कुछ ज़्यादा पढ़ाई नहीं की है तो मुझे और पढ़ाई के लिए टाइम चाहिए, तो आप उस बारे में सोच सकते हो। बट सिलेक्शन होने के बाद भी अगर आप अच्छे फ्लो में हो तो आप ज्वाइनिंग करने के बाद, ज्वाइनिंग के साथ साथ आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हो। This is completely your decision. Then sir, अगले आने वाले महीने के लिए स्टडी प्लान कैसा चाहिए? मैं काफ़ी वीडियो देखता हूँ कि ग्रामीण बैंक के बचे हुए 20 दिन का प्लान, 30 दिन का प्लान, 40 दिन का प्लान, 100 दिन का प्लान, ऐसे फालतू वीडियोस मत देखिए। रीजन बीइंग, आपको आने वाले टाइम में ये प्लान अच्छा होता है जब सामने आने वाले हमारे पास में एक ही टारगेट होता है, बट आने वाले मंथ में आपके पास में काफ़ी बड़ा टारगेट है, तो आपको आपका study plan pre plus mains दोनों का मिक्स रखना है। तो प्री प्लस मेंस के स्टडी प्लान में आपको आ, आने वाले महीने में अगस्त में, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इन महीने में आपको वीकली चार संडेज होते हैं, तो कम से कम तीन बड़ी बड़ी एग्जाम्स इन दिनों में मिलेंगी। कौन कौन से? लेट से अगस्त में आपको RRB PO pre, RRB assistant pre, ये दो एग्जामिनेशन, और शायद डेट्स एग्जैक्ट मुझे पता नहीं है, मंथ एंड में आपको आईबीपीएस क्लरिकल की एग्जाम होती है, मंथ एंड में होती है, प्लस सितंबर के फर्स्ट वीक में भी वो एग्जाम होती है। मैं रेफरेंस ले रहा हूं लास्ट ईयर के आईबीपीएस कैलेंडर का। तो यहाँ पे तीन एग्जाम हो गई।
सितंबर में अगर आप जाओगे तो IBPS क्लरिकल की एग्जाम स्टार्टिंग में आ जाती है। Then NABARD grade A है, नाबार्ड डीए की एग्जामिनेशन है। सितंबर में आपके हाथ में, अगस्त में जो एग्जामिनेशन आरआरबी पीओ मेंस वो सितंबर में होगा, आईबी आरआरबी असिस्टेंट मेंस वो वाला सितंबर में हो जाएगा। अक्टूबर में IBPS पीओ की प्री है, अक्टूबर में आरबीआई असिस्टेंट की प्री है, अक्टूबर में शायद IBPS क्लरिकल का मेंस, अगर वो अगस्त एंड या सितंबर में होगा तो सितंबर एंड या अगस्त में आपको IBPS क्लरिकल मेंस भी होगा। अक्टूबर में एसबीआई क्लरिकल की प्री भी है। देन आते हैं नवंबर में, नवंबर में आपका IBPS पीओ मेंस होगा, नवंबर में आपका आरबीआई असिस्टेंट मेंस हो सकता है, नवंबर में एसबीआई पीओ की प्री है। चलो आगे चलते हैं दिसंबर में, दिसंबर में न्यू इंडिया नवंबर में और एक बात मुझे लगता है नवंबर में जो, जो अपडेट मैंने आपको पीछे दिया था, न्यू इंडिया एओ की प्री भी है। तो वही पार्ट दिसंबर में एसबीआई पीओ की मेंस होगी, दिसंबर में IBPS एसओ की प्री होगी, दिसंबर में न्यू इंडिया एओ की मेंस, एसबीआई पीओ की मेंस, IBPS एसओ की प्री, इतने कम से कम Exams आपके हाथ में। इसके अलावा बाकी जितने भी नए एग्जामिनेशन आएंगे, बी it EPFO की एग्जाम हो वो उसमें ऐड हो जाएगी, देन इसके पहले जो भी नोटिफिकेशंस आए वो वाली एग्जाम ऐड हो जाएगी। अगर आप में से काफ़ी लोग एसएससी सीजीएल अपेयर करना चाहते हैं तो उनकी एग्जामिनेशन जुलाई से स्टार्ट होगी। काफ़ी सारी एग्जामिनेशन आपके हाथ में रहेगी। तो आपको किसी एक एग्जाम को आरआरबी के 50 दिन, IBPS करके 70 दिन, 90 दिन ऐसी स्टडी नहीं करनी है। आपको mix of pre plus mains आपकी स्टडी आने वाले 4-5 महीने में रखनी है। रीजन बीइंग आपके हाथ में काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज, काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। क्या ये अचानक से हुआ? तो बिल्कुल अचानक से नहीं हुआ। इसके लिए पहले से ही मेरे साथ में यूट्यूब पे काफ़ी फैकल्टीज आपको चिल्ला चिल्ला के बता रहे थे कि आप, आपको जो टाइम स्पेसिफिकली fci की मेंस होने के बाद में जो टाइम मिला, आ, मार्च, अप्रैल, मई और जून का, उस टाइम को जिस जिस बच्चों ने अच्छे से यूटिलाइज किया है, मुझे लगता है कि उनके लिए आने वाले दिन जो है वो काफ़ी अच्छे जाने वाले हैं। आ, तो ये एक पार्ट है। तो आप किसी एक एग्जाम के ऊपर फोकस ना करते हो, रीजन बीइंग सब एग्जाम का सिलेबस सेम ही तो है, कुछ एग्जाम में क्या कंप्यूटर है, कुछ में नहीं है। सर आरबीआई में वैकेंसीज कितनी हो सकती है? 1000 के आसपास। Crucial date for age calculation या एलिजिबिलिटी कैलकुलेशन वो अभी तक मैं, मुझे नहीं पता है। और सर्कल वाइज वैकेंसीज के बारे में भी कोई आइडिया नहीं है। लास्ट ईयर जैसे मुंबई की वैकेंसीज कम हुई थी और बाकी बचे हुए सर्कल लखनऊ की वैकेंसीज लास्ट टाइम ज़्यादा थी, तो ऐसे सर्कल वाइज वैकेंसीज के बारे में कोई भी आइडिया नहीं है। आ, मैं जल्दी से यूट्यूब पे रैंडम मॉक टेस्ट स्टार्ट करूंगा आईडीबीआई एग्जीक्यूटिव के, आरबीआई असिस्टेंट के, आरआरबी पीओ के। एग्जाम के पहले कम से कम एक से दो, एक से दो मॉक मुझे आ, सभी यूट्यूब चैनल पे मराठी में Sankalp Education और हिंदी में ExamExpertOnline पे देखे दिखाना है आपको। आ, बाकी इसके बारे में, इसके अलावा मेरे हाथ में कोई भी अपडेट नहीं है, ना ईपीएफ के एग्जाम डेट का अपडेट है, ना कोई नई वैकेंसी जिसके बारे में आप पिछले तीन चार सालों से वेट कर रहे हो, एल आई सी असिस्टेंट हो या बाकी कोई हो, इसके बारे में कोई भी अपडेट नहीं है। बट बट चीज़ इतनी है कि एग्ज़ाम अपडेट के लिए अगर आपके साइड से कुछ थोड़ा बहुत positive, not only comment but at least negative ना आए ज़्यादातर, अगर वैसा तरह तो रहेगा तो मैं और ज़्यादा अपडेट आपको देता रहूँगा। तो कुछ ना कुछ इसके पीछे मोटिवेशन चाहिए। अगर अपडेट देने के बाद भी अगर नेगेटिव नेगेटिव या नेगेटिविटी ज़्यादा आती है तो वहाँ पे कुछ मोटिवेशन रहता नहीं है अपडेट देने के लिए। तो इसलिए इस नोटिफिकेशन को मुझे थोड़ा सा टालना या थोड़ा सा लेट करना पड़ा, बट अपकमिंग जितने भी अपडेट है वो आने वाले अपडेट आपको टाइम टू टाइम अवेलेबल करता रहूँगा। तो आपके हाथ में भी आने वाले मंथ में काफ़ी ज़्यादा काम है, तो थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेटेड रहिए, थोड़ा सा स्टडी के बारे में सीरियस हो जाइए और Preparation के ऊपर ध्यान दीजिए। आने वाला टाइम आपका ही होगा। धन्यवाद।